चलो डन। चलो यार पहले बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन से ही स्टार्ट करते हैं। यार क्वेश्चन क्या है हमारे पास कि ये हमारे पास एक कॉन्वेक्स मिरर गिवन है। चेक करना, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन ही है ये वाला तो, कि हमारे पास एक कॉन्वेक्स मिरर गिवन है और इस कॉन्वेक्स मिरर के नीचे हमने रखा हुआ है एक प्लेन मिरर। हमें सारे डिस्टेंसेस गिवन है कि यार ये जो ऑब्जेक्ट रखा हुआ है वो डिस्टेंस पे रखा हुआ है 30 centimetre from the plane mirror, और जो ये प्लेन मिरर है कॉन्वेक्स मिरर से रखा हुआ है at a distance of 20 centimetre. Question कह रहा है कि दोनों मिरर से एक ही इमेज बननी चाहिए, so what should be the focal length of the convex mirror. Check करो पहले क्वेश्चन समझ में आया या नहीं आया। हमारे पास एक कॉन्वेक्स मिरर है जिसका हमें फोकल लेंथ नहीं पता, एक प्लेन मिरर है और हमें सारे डिस्टेंसेस गिवन है कि प्लेन मिरर और कॉन्वेक्स मिरर के बीच में डिस्टेंस है 20 सेंटीमीटर, प्लेन मिरर से ऑब्जेक्ट रखा हुआ है at a distance of 30 centimetre. तो हमें बताना है what should be the focal length of the convex mirror जिससे दोनों की इमेज कोइंसाइड करे, ताकि एक ही इमेज बनेगी, दोनों की इमेज कोइंसाइड करे। चलो ट्राई करो एक बार इसे। और भाई अगर क्वेश्चन ही ना समझ में आया हो तो वो भी बोल देना। भाई कुछ तो रिस्पॉन्ड करो, समझ में आ रहा है, कर लोगे ये वाला कैलकुलेट? मेरे को बताओ यार, अगर प्लेन मिरर से ऑब्जेक्ट रखा हुआ है 30 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे तो इमेज कहाँ मिलेगी?
Thirty centimetre.
भाई बिल्कुल सही यार, रिस्पॉन्स थोड़ा ठीक इंप्रूव करो अपना। काव्य तुम्हारा, अरे काव्य बिल्कुल सही है यार, तुम्हारा आंसर कैलकुलेट भी कर लिया। तो यार देखो, अगर हमें प्लेन मिरर के लिए पता है कि प्लेन मिरर के लिए हमारे पास जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो 30 सेंटीमीटर है, तो डेफिनेटली जो हमारे लिए इमेज डिस्टेंस होगा वो भी 30 सेंटीमीटर होगा। और plane mirror virtual and erect image बनाता है, तो प्लेन मिरर के लिए जो इमेज मिलेगी वो यहाँ से 30 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे मिलेगी। तो यहाँ से 30 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे इमेज बना दो कि यार ये 30 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे प्लेन मिरर ने इमेज बनाई होगी।
अब क्वेश्चन ने कहा था कि दोनों मिरर्स की इमेज कोइंसाइड होनी चाहिए ताकि हमें एक ही इमेज मिले। तो मतलब मेरे को इस कॉन्वेक्स मिरर के लिए पता चल गया कि भैया कॉन्वेक्स मिरर के लिए हमारे पास इमेज डिस्टेंस कितना है। तो कॉन्वेक्स मिरर के लिए कह सकता हूं कि image distance plus ten centimetre है। सब लोग चेक करो क्या ये वाली बात क्लियर है या नहीं। Because thirty centimetre अगर प्लेन मिरर ने बनाया है, ट्वेंटी सेंटीमीटर का तो गैप ही था, तो ये वाला गैप कितना मिलेगा? ये वाला गैप हमारे पास आएगा remaining, that is ten centimetre. तो कॉन्वेक्स मिरर के लिए हमें इमेज डिस्टेंस मिल गया, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमें पता है कि कॉन्वेक्स के लिए भाई ऑब्जेक्ट कितनी दूर पे रखा हुआ है, माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे रखा हुआ है। यार अब आपको इमेज डिस्टेंस मिल गया, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस मिल गया, तो अब तो फोकल लेंथ कैलकुलेट हो जाएगा। मानसी एक बार चेक करो ये चीज क्लियर है या नहीं।
यस।
डन भैया, सब लोग सॉल्व करो और मेरे को फाइनल आंसर बताओ। अ, नहीं जागृति, फोकल लेंथ सही नहीं आ रहा, सही से कैलकुलेट करो। कौशिक ये वाला क्वेश्चन हो रहा है ट्राई, मिरर फॉर्मूला यूज करना अब, one by V plus one by U is equals to one by F, calculate the focal length.
Sir मेरा सही है।
नहीं, कैलकुलेशंस में मिस्टेक क्यों कर रहे हो आप लोग यार? One by V minus one by fifty is equals to focal length तो हमें कैलकुलेट करना ही है, और इमेज डिस्टेंस कितना गिवन है? इमेज डिस्टेंस हमें गिवन है टेन, टेन और फिफ्टी का एलसीएम लेंगे तो यार हमारे पास फिफ्टी ही आएगा, तो फिफ्टी और ये हो जाएगा four minus one is equals to one by F. तो यार हमारे पास ये कितना हो जाएगा, three by fifty is equals to one by F. Three by fifty calculate करो और चेक करके बताओ कितना आ रहा है। सॉरी मैंने उल्टा लिख दिया, फाइव माइनस वन होना चाहिए, फोर बाई फिफ्टी आएगा ये, my mistake. तो ये फोर बाई फिफ्टी हो गया, तो इसको काटेंगे तो टू बाई ट्वेंटी फाइव, तो focal length is twenty five by two, तो आंसर भैया बिल्कुल क्लियर कट है, that is twelve point five centimetre. भाई बाकी लोग चेक करो आपने कहाँ कैलकुलेशन मिस्टेक करी थी, भाई थोड़ा जल्दी।
Done sir.
Done, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन दे दूं,
Yes sir.
चलो डन। यार नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले आप क्या करो, थोड़ा सा रे डायग्राम एक बार चेक कर लो कि आपको याद है या नहीं, क्योंकि इस क्वेश्चन में रे डायग्राम का काम है। मुझे बताओ कि अगर मैं आपसे कॉन्केव मिरर के बारे में पूछूं और मैं कह रहा हूं कि हमने क्या करा है, ऑब्जेक्ट को प्लेस किया है एट सेंटर ऑफ कर्वेचर, तो आप मेरे को बताओ इमेज कहाँ मिलती है?
काव्य आपका बिल्कुल सही है भाई, बाकी लोग थोड़ा सा पार्टिसिपेट करो यार चीजों में, मेरे को बताओ ये चीज पता है या नहीं पता रे डायग्राम्स कि अगर हम कॉन्केव मिरर के सामने एक ऑब्जेक्ट को रख रहे हैं एट सेंटर ऑफ कर्वेचर, मतलब एट टू एफ कह लो या एट आर कह लो, तो मेरे को बताओ इमेज कहाँ मिलती है? कौशिक तुम्हें याद है? एरी तुम्हें याद है? यार बहुत ही डल रिस्पॉन्स चल रहा है, ऐसे थोड़ी चलेगा यार काम।
No sir.
नहीं याद है तो कोई बात नहीं यार। देखो यार इसको <laughs> एक तरीके के याद रखने का तरीका भी है, क्या याद रख लो, रे डायग्राम बता देता हूँ कि अगर मैं कॉन्केव मिरर के सामने सेंटर ऑफ कर्वेचर पे कोई ऑब्जेक्ट रख रहा हूं तो याद रखो यार ये ऑब्जेक्ट हमारा जो इमेज है वो बिल्कुल सेम जगह पे बनते हैं, सेम साइज के बनते हैं। इमेज की प्रॉपर्टी क्या होती है कि it is also formed at C, same size and real and inverted, real and inverted. यार इसको याद रखने का थोड़ा सा एक डबल मीनिंग तरीका है, वो याद रखो कि यार जो बंदा सी है वो सी ही रहेगा, बस आप इस तरीके से याद रखो, उसमें आप कोई चेंजेस नहीं ला सकते। तो पोजीशन भी सेम, साइज भी सेम, बस रियल एंड इन्वर्टेड। क्या ये याद हो जाएगा अब?
Yes sir.
Yes sir.
चलो Done.
Yes sir.
हाँ इस तरीके से। तो यार देखो इसके बेसिस पे क्वेश्चन दे रहा हूँ, इस क्वेश्चन को ट्राई करना। क्वेश्चन थोड़ा सा लेंथी लग सकता है लेकिन कुछ लेंथी नहीं है, बस कैलकुलेशन एक पार्ट की कैलकुलेशन है। क्वेश्चन की भावनाओं को समझो भाई। क्वेश्चन कह रहा है कि ये हमारे पास एक स्टैंड है और इस स्टैंड के दोनों साइड मैंने कॉन्केव मिरर फिक्स कर दिया। इस स्टैंड के दोनों साइड मैंने कॉन्केव मिरर फिक्स कर दिया। इस पूरे स्टैंड का टोटल मास कितना है? टोटल मास एम है। यार क्वेश्चन एक बार ध्यान से चेक कर लेना, कोई डाउट हो तो उसी वक्त पूछ लेना। यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट रखा मैंने, इसका मास एम। यहाँ पे एक दूसरा ऑब्जेक्ट रखा, इसका मास भी एम। सपोज इस ऑब्जेक्ट को कंसीडर कर लो ए और इस ऑब्जेक्ट को कंसीडर कर लो बी। सबके सब फ्रिक्शनलेस सरफेस पे रखे हुए हैं, फ्रिक्शनलेस सरफेस है या जैसे भी एज्यूम कर लो, लेकिन सबका मास सेम है। हमारा जो ये ऑब्जेक्ट बी है वो मूव कर रहा है towards the mirror with velocity v। हमें क्या फाइंड करना है? हमें फाइंड करनी है find the position of the images, find the position of images of A and B अलग अलग टाइम इंटरवल के लिए। For time interval first part कि भैया टाइम की वैल्यू हमें गिवन है आर बाई we, और सेकंड पार्ट, बस दो ही पार्ट के लिए कैलकुलेट कर लेते हैं, थ्री आर बाई we.
और क्वेश्चन ने एक इंपॉर्टेंट चीज बोली हुई है कि भैया इनके बीच में जो भी कुछ हो रहा है सब कुछ इलास्टिक कोलिजन हो रहा है। ये सारे ऑब्जेक्ट कहाँ पे प्लेस्ड है इनिशियली? ये सारे ऑब्जेक्ट प्लेस्ड है initially at a distance R. अब मैं एक बार पूरा क्वेश्चन फिर से रिपीट कर रहा हूँ, चेक कर लेना। यार हमें दो ऑब्जेक्ट्स गिवन है ए और बी, और एक स्टैंड गिवन है जिसपे दोनों साइड कॉन्केव मिरर लगे हुए हैं, मास एम। यहाँ तक कोई डाउट? कॉन्केव मिरर का रेडियस ऑफ कर्वेचर हमें गिवन है आर। ऑब्जेक्ट ए और बी ये दोनों आर डिस्टेंस पे ही प्लेस्ड है, मतलब डिस्टेंस भी आर है दोनों ऑब्जेक्ट्स के लिए। कॉन्केव मिरर के रेडियस ऑफ कर्वेचर भी सेम है आर। हमारा ऑब्जेक्ट बी मूव करता हुआ आ रहा है मिरर की तरफ विद वेलोसिटी we, ये मिरर से कोलाइड करेगा। हमारे जो भी कोलिजन है वो इलास्टिक कोलिजन्स होंगे। तो हमें फाइंड करना है position of A and B for the time interval t equals to R by V and second part for time interval three R by V. सबसे पहले मेरे को ये बताओ इलास्टिक कोलिजन की क्या प्रॉपर्टी होती है? What is elastic collision?
Sir momentum conserve.
भाई वेरी गुड। इलास्टिक कोलिजन का मतलब है कि मोमेंटम और हमारी जो एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी, वो कंजर्व्ड रहती है। सिंस हमारा मोमेंटम और काइनेटिक एनर्जी कंजर्व्ड होती है तो इसमें एक स्पेशल केस आता है, और जनरली हमें सिर्फ स्पेशल केस ही याद रखना है। याद रखना ये चीज, एग्जाम में कभी भी अगर इलास्टिक कोलिजन आया तो यूजली वो स्पेशल केस का ही आता है। क्या स्पेशल केस है कि अगर हमारे ऑब्जेक्ट ए और बी दोनों का मास एग्जैक्टली सेम है तो इस केस में वेलोसिटीज इंटरचेंज हो जाती है। याद रखना, वेलोसिटीज इंटरचेंज हो जाती है। जैसे आपको एक एग्जांपल देता हूं यार, एग्जांपल बिल्कुल कैरम, कैरम तो सबने खेला हुआ है ना
Yes.
भैया। कैरम इलास्टिक कोलिजन का एग्जांपल है। कैरम का एग्जांपल देखो भैया, स्ट्राइकर और कॉइन ऑलमोस्ट सेम मास के होते हैं, मतलब दोनों का मास सेम है। हमारा जो कॉइन होता है वो रेस्ट पे होता है, तो कॉइन की वेलोसिटी कितनी है? जीरो। आपने स्ट्राइकर को हिट किया, आपने स्ट्राइकर को हिट किया वी से, तो जब ये दोनों कोलाइड करेंगे तो ये किस टाइप का कोलिजन बन जाएगा? ये इलास्टिक कोलिजन बन जाएगा, क्योंकि दोनों का मास सेम है। तो अगर ये एक इलास्टिक कोलिजन बन गया है तो भैया वेलोसिटीज इंटरचेंज हो जाएगी। तो कोलिजन के बाद मेरे को बताओ ए की वेलोसिटी कितनी हो जाएगी? भाई मैंने कहा वेलोसिटीज इंटरचेंज, तो ए की वेलोसिटी कितनी हो जाएगी?
Zero.
जीरो, क्योंकि बी की वेलोसिटी जीरो थी। और अब बी की वेलोसिटी कितनी हो जाएगी? अब बी की वेलोसिटी हो जाएगी वी, जिससे ए ट्रैवल कर रहा था। चेक करो ये वाला कॉन्सेप्ट समझ में आ गया या नहीं आया इलास्टिक कोलिजन का?
चलो तो अगर यहाँ तक की चीजें क्लियर हैं तो अब यही चीज यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ। फर्स्ट पार्ट मैं सॉल्व करा रहा हूँ आर बाई we के लिए, नेक्स्ट पार्ट आप सॉल्व करोगे। चलो देखो भैया सोल्यूशन। सबसे पहले तो ये पता लगाओ कि टाइम आर बाई we पे ये ब्लॉक जो है ये कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर लेगा। रिपीट, सबसे पहले तो हमें क्या पता लगाना है कि इतने टाइम इंटरवल में ये जो ब्लॉक बी है ये कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर लेगा। तो अगर हम डिस्टेंस फाइंड करना चाहते हैं तो डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या लिख सकता हूं मैं? क्या डिस्टेंस का फॉर्मूला लिख सकता हूं स्पीड इनटू टाइम? मेरे को ब्लॉक बी के लिए डिस्टेंस कैलकुलेट करना है। स्पीड कितनी है ब्लॉक बी की? वी, और हमने टाइम कितना बोला हुआ है? टाइम बोला हुआ है हमने आर बाई we. We से we cancel हो गया तो मतलब हमारा ब्लॉक बी कितना डिस्टेंस कवर कर लेगा? हमारा block B R distance cover कर लेगा। अगर block B R distance cover कर लेगा तो ये किससे कोलाइड करेगा?
Mirror.
Very good, ये मिरर से कोलाइड कर जाएगा। चेक करो भैया, यहां तक की बात समझ में आ रही है आपको?
Yes sir.
चलो डन, बढ़िया।
Yes.
तो यार सिचुएशन कुछ इस हिसाब से बनेगी कि हमारे पास क्या हो गया, ये हमारे पास एक कॉन्केव मिरर है। यार एक चीज मेरे को एक डाउट लग रहा है, एक मिनट रुको प्लीज, मेरे को एक चीज चेक करने दो कि मैंने आपको डिस्टेंसेस की वैल्यू सही दी है या नहीं दी। भाई my mistake, मैंने डिस्टेंस की वैल्यू आपको सही नहीं दी है, मेरे को वही डाउट हो रहा था। इसको ठीक कर लो, इसको कर लो टू are to are, मतलब ये मिरर से कोलाइड नहीं करेगा फर्स्ट केस में। डिस्टेंस की वैल्यू ठीक कर लो, टू are to are. तो यार मेरा ब्लॉक ये जो बी है ये कितना डिस्टेंस कवर कर लेगा? आर। तो अब मेरा ब्लॉक भी कितने डिस्टेंस पे आ जाएगा? अगर टू are distance था इनिशियली तो ये कितना डिस्टेंस पे आ जाएगा? ये सिर्फ आर डिस्टेंस पे आ जाएगा। और मेरा ब्लॉक ए, मेरा ब्लॉक ए कितने डिस्टेंस पे रहेगा? ब्लॉक ए तो मूव ही नहीं कर रहा, तो ब्लॉक ए जितने डिस्टेंस पे था ये उतने ही डिस्टेंस पे रहेगा। That is at a distance of two R. Please आप सब लोग यहां तक चेक कर लो और कोई डाउट है तो पूछ लो। थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट हो गया था, ये टू are to are है। यार जल्दी बोलो, सबको क्लियर है ये वाला concept?
Yes sir.
Done.
Yes.
अब देखो ब्लॉक बी के लिए बिल्कुल सिंपल है। ब्लॉक बी कहां पे प्लेस्ड है? यार ब्लॉक बी हमारा एग्जैक्टली सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, मतलब एट are पे प्लेस्ड है। तो यार इमेज कहां मिलेगी उसके लिए? आर पे ही मिलेगी। तो मैं कह सकता हूं कि जहां पे ब्लॉक बी है इसकी इमेज भी वहीं मिलेगी। तो अगर मैं आपसे पोजीशन ऑफ वीबी लिखने के लिए कहूं तो पोजीशन ऑफ वीबी कितनी लिखनी चाहिए मेरे को? पोजीशन ऑफ वीबी मेरे को प्लस are लिखनी चाहिए। प्लस are क्यों लिखा? क्योंकि इमेज मेरी राइट हैंड साइड मिलेगी और राइट हैंड साइड को हम किससे इंडिकेट करेंगे? राइट हैंड साइड को हम पॉजिटिव से इंडिकेट करेंगे। चेक करो पहले वीबी की वैल्यू आपको समझ में आई या नहीं आई?
डन। अब हमें क्या करना पड़ेगा यार, अब हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा ए के लिए। ए के लिए तो कैलकुलेट करना ही पड़ेगा, तो आओ कैलकुलेशन करते हैं यार। फॉर ए, ए के लिए मेरे को ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पता है, कितना है object distance, minus two R, क्योंकि लेफ्ट साइड है। हमें इमेज डिस्टेंस कैलकुलेट करना है। फोकल लेंथ कितना गिवन है, फोकल लेंथ होगा आर बाई टू। अगेन इस वाले कॉन्केव का आर इधर आएगा तो ये हो जाएगा minus R by two. Check कर लो, अभी भी कोई डाउट हो। इस वाले कॉन्केव का रेडियस लेफ्ट हैंड साइड आएगा तो इसलिए फोकल लेंथ भी नेगेटिव आएगा, रेडियस भी नेगेटिव आएगा, तो minus R by two. Mirror formula use करो और मेरे को v की वैल्यू कैलकुलेट करके बताओ v की वैल्यू कितनी आ रही है। चलो लगो काम पे। This will be the position of A. और क्वेश्चन को मैं फिर से बोल रहा हूँ, एनालाइज कर लो, बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है ये, चेक कर लो आपको पूरा समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। भाई क्या बात है, अभी तक आंसर नहीं आया, अब तक तो आ जाना चाहिए था कैलकुलेट करके यार। कोमल बहुत सही, और काव्य तुम्हारा भी, मानसी अरे वेरी गुड, सबका आंसर सेम आ गया, वेरी गुड मानसी। भैया आंसर आना चाहिए minus two R by three. तो ये हमारा फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो गया। चेक कर लेते हैं एक बार, रिकॉल कर लेते हैं। मैंने आपको फर्स्ट पार्ट में क्या कराया, मैंने कहा सबसे पहले आप डिस्टेंस फाइंड करोगे कि ये ब्लॉक कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है। तो ये ब्लॉक डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है आर, तो मतलब ये आर डिस्टेंस आगे आ जाएगा, वेयर इसमें कोई चेंजेस नहीं है। तो ब्लॉक बी के लिए बहुत सिंपल हो गया था कि block B centre of curvature पे है तो इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही मिलेगी। बस ब्लॉक ए के लिए कैलकुलेट करना था, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पता है, फोकल लेंथ पता है, तो हमने ए के लिए कैलकुलेट कर लिया। तो चलो अब आप सब लोग ट्राई करो for the second part. Second part के लिए टाइम हमें गिवन था थ्री आर बाई वी। चलो ट्राई करो आप।
सर इसमें दूसरी साइड को कैसे जा सकता है ऑब्जेक्ट भी?
ऑब्जेक्ट भी दूसरी साइड नहीं जाएगा। अरे चलो ये वाला साथ साथ सब लोग साथ में सॉल्व करते हैं, फिर आप एक क्वेश्चन होमवर्क के लिए ले लेना बाद में। चलो डन, ये सेकंड पार्ट भी देख लो ताकि आपको और क्लैरिटी मिल जाए। सबसे पहले बताओ डिस्टेंस बी ने कितना ट्रैवल किया होगा, मतलब कितना करना है उसे बेसिकली। तो यार स्पीड इनटू टाइम, स्पीड कितनी है वी, और ये कितना हो जाएगा थ्री आर बाई we. तो अगर बीच में उसको कोई ऑब्स्ट्रक्शन ना मिले, मतलब अगर ब्लॉक बी के रास्ते में कोई ना आए, तो उसको कितना डिस्टेंस ट्रैवल करना है, थ्री are करना है।
ठीक है।
ठीक है, अब एरी तुम्हारा डाउट बिल्कुल जेन्युइन डाउट है कि sir block B three R distance कैसे ट्रैवल करेगा। तो यार सिचुएशन एरी कुछ इस हिसाब से बन रही है कि मेरा जो ये मिरर था ये ऑब्जेक्ट से कितने डिस्टेंस पे रखा हुआ था, टू are के डिस्टेंस पे रखा हुआ था। तो एरी टू आर डिस्टेंस तो ये ब्लॉक कवर करेगा। अब कितना डिस्टेंस बचा अगर टू are इसने कवर कर लिया तो आर, तो बाकी आर डिस्टेंस याद रखो एरी मिरर कवर करेगा, क्योंकि इलास्टिक कोलिजन में वेलोसिटीज इंटरचेंज हो गई है ना, तो थ्री are में से टू are तो ब्लॉक ने कवर कर लिया, तो बचा कितना डिस्टेंस था जो ब्लॉक को कवर करना था, आर।
हाँ।
तो एक तरीके से ये रिले रेस चल रही है कि उसने पास ऑन कर दिया कि यार ब्लॉक ने पास ऑन कर दिया तो बाकी का जो डिस्टेंस are है वो हमारा कॉन्केव मिरर ट्रैवल करेगा। एरी क्या ये सिचुएशन क्लियर हो गई है?
Yes sir.
तो डायग्राम ड्रॉ करो कि फाइनल डायग्राम क्या बनेगा और उसके हिसाब से ट्राई टू कैलकुलेट। तो यार मेरा ब्लॉक यहाँ पे आ गया टू आर डिस्टेंस कवर करके, ये ब्लॉक बी है, टू आर डिस्टेंस कवर कर लिया। बाकी आर डिस्टेंस कवर करना था मिरर को, तो बाकी आर डिस्टेंस कवर कर लिया मिरर ने। तो यार ये डिस्टेंस कितना हो गया, ये डिस्टेंस बच गया हमारे पास फिर से आर। लेकिन अब ब्लॉक ए के लिए कितना डिस्टेंस बचा होगा अगर मिरर ने ऑलरेडी एक आर डिस्टेंस कवर कर लिया है, तो ये डिस्टेंस भी आर हो गया होगा।
हाँ। Yes sir.
Done. नहीं नहीं, इसलिए काव्य में इसलिए अभी कुछ नहीं बोला कि तुम्हारा आंसर सही है या गलत, फिर से ठीक कर लो इसे। तो यार अब देख लो कि हमारे दोनों ही ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर पे आ गए हैं, लेकिन एक राइट साइड है, तो राइट साइड के लिए प्लस are, अभी भी कोई चेंजेस नहीं हुए, और लेफ्ट साइड के लिए अब माइनस are. तो ये हमारा क्वेश्चन देखो कितना सिंपल हो गया था, बस इलास्टिक कोलिजन का एक छोटा सा कॉन्सेप्ट यूज किया इसमें। तो ये क्वेश्चन ऑप्टिक्स का और हमारा वर्क एनर्जी पावर दोनों का मिक्स क्वेश्चन हो गया, जिसमें इलास्टिक कोलिजन का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट यूज कर लिया। अब मैं आपको एक तीसरा पार्ट दे रहा हूँ, तीसरा पार्ट अभी सॉल्व मत करना, पूरा क्वेश्चन एक ही, मतलब पूरा टाइम एक ही क्वेश्चन पे नहीं करना, एज अ होमवर्क ले लो आप, ट्राई जरूर कर लेना। लेकिन तीसरा पार्ट लिख लो five R by V, five R by V, ये एज अ होमवर्क ट्राई करना।
और जब ये कंप्लीट हो जाए बता देना, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
सर एक बार रे डायग्राम उसका बता दो फिर से।
और रे diagram five R by V के लिए,
नो सर कि अ, जो आपने पहले करा था।
अच्छा सी पे बनता है तो सी पे कैसे बनता है ये, ठीक।
यस। नो मतलब सभी बता दो कि कौन कहाँ कहाँ बनती है।
अच्छा सारे रे डायग्राम्स बता दूँ, चलो ठीक है अरे कोई बात नहीं, सारे रे डायग्राम डिस्कस कर लेते हैं। भैया कोई कसर नहीं छोड़नी है एग्जाम के लिए, तो सारे रे डायग्राम्स पढ़ लो। अरे याद रखो कॉन्केव मिरर के लिए ना टोटल छह केसेस होते हैं। कॉन्केव मिरर के लिए छह केसेस क्यों होते हैं? क्योंकि कॉन्केव मिरर का जो सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस होता है ना, वो रिफ्लेक्टिंग साइड ही होता है। तो मतलब मैं ऑब्जेक्ट को अलग-अलग जगह प्लेस कर सकता हूँ। जैसे कुछ समझ में नहीं आया मैंने क्या बोला, तो इधर समझो। मैंने कहा एरी अगर मैं इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस मार्क करूँ तो किधर आएगा, लेफ्ट या right?
Left side.
Very good, क्योंकि इसका स्फेरिकल स्ट्रक्चर लेफ्ट में बन रहा है। तो इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस ये दोनों के दोनों किस साइड आए हैं? रिफ्लेक्टिंग सरफेस की साइड आए हैं। सिंस इनके दोनों सेंटर और फोकस रिफ्लेक्टिंग सरफेस के साइड आए हैं ना, तो इसमें बहुत सारे केसेस बन जाते हैं कि मैं ऑब्जेक्ट को सी के पीछे रखूँ, सी पे रखूँ, सी के बीच में रखूँ, फोकस पे रखूँ, फोकस और पोल के बीच में रखूँ, तो ऐसे बहुत सारे केसेस बन जाते हैं। कॉन्केव मिरर के साथ ये दिक्कत है। वेरस कॉन्वेक्स मिरर के साथ ये सब दिक्कत नहीं है, क्योंकि कॉन्वेक्स मिरर का सेंटर ऑफ कर्वेचर और जो फोकस आता है वो रिफ्लेक्टिंग सरफेस की साइड नहीं आता, वो दूसरी साइड आता है। तो आप ऑब्जेक्ट को एक ही जगह रख सकते हो और कोई ऑप्शन ही नहीं बचा। तो देखो इसमें पहला केस क्या है। पहला केस है एरी कि हम ऑब्जेक्ट को रख रहे हैं इन्फिनिटी पे। अगर मैं ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे रख रहा हूँ तो एरी लाइट रेस कैसी आएगी हमारे पास? पैरेलल आएगी, क्योंकि अगर कोई भी चीज इन्फिनिटी पे है तो उससे लाइट रेस पैरेलल आती है। तो भैया हमें साफ क्लियर है, अगर लाइट रेस पैरेलल आ रही है तो ये कहाँ इंटरसेक्ट करती हैं? ये इंटरसेक्ट करती हैं फोकस पे, तो इमेज मिलेगी फोकस पे। और ये बिल्कुल पॉइंट साइज, एक डॉट जितनी इमेज मिलेगी, मतलब इतनी, सब कुछ कंसंट्रेट होके फोकस पे ही मिलेगी, पॉइंट साइज। और नेचर कैसा? Real and inverted. काव्य आपने वेरी गुड, आपने आंसर निकाल भी लिया उसका, बहुत सही। चलो अब इधर ध्यान दे लो काव्य, अगर रे डायग्राम्स नहीं आते तो। दूसरा, अब मैं ऑब्जेक्ट को प्लेस कर रहा हूँ बियॉन्ड सी। बियॉन्ड सी का मतलब अब मैंने ऑब्जेक्ट को यहाँ प्लेस किया, तो अगर मैं ऑब्जेक्ट को बियॉन्ड सी प्लेस करूँ तो इमेज कहाँ मिलेगी? इमेज मिलेगी याद रखना between C and F, between C and F. अरे एक ट्रिक बताता हूँ, मैंने जैसे बोला कॉन्केव मिरर में छह केसेस है ना, आप सिर्फ तीन केस याद रख लेना, ठीक है।
Yes.
आप मेरे को अब चेक करके बताना कि आपको ये पहले तीन केस समझ में आए हैं या नहीं। एरी पहला केस चेक कर लो। भाई सब लोग चेक करना, एरी का तो बस मैं नाम ले रहा हूँ, ये मैं सोचना बाकी पे वो नहीं है। भाई ऑब्जेक्ट अगर इन्फिनिटी पे है तो हमारी इमेज मिलेगी फोकस पे, पॉइंट साइज और रियल एंड इन्वर्टेड। अगर मैं ऑब्जेक्ट को सी एंड एफ पे रख रहा हूँ, मतलब बियॉन्ड सी रख रहा हूँ सॉरी, तो हमारी इमेज छोटी मिलेगी, ऑब्जेक्ट से छोटी होगी इमेज और बिटवीन सी एंड एफ होगी। और तीसरा केस तो मैंने अभी अभी बताया और उसको याद रखने का तरीका भी बता दिया था। अगर ऑब्जेक्ट को सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रख रहे हैं तो इमेज कहाँ मिलेगी?
Center of curvature.
Centre of curvature पे। साइज कैसा मिलेगा? जैसे मैंने बोला आप सी वाले बंदे में कोई चेंजेस नहीं लेके आ सकते, तो सेम साइज भैया जो है सो है वो, और रियल एंड इन्वर्टेड। अब मैंने आपको ये क्यों बोला कि सिर्फ तीन केसेस याद रख लो, क्योंकि अब जो बाकी तीन केसेस हैं वो इन्हीं के उल्टा है। इन्हीं का उल्टा देखो कैसे। अब अगर मैं ऑब्जेक्ट को बिटवीन सी एंड एफ रखूं तो एरिया आप मेरे को बताओ, जस्ट उल्टा कर दो, सेकंड केस का उल्टा। पहले मैंने ऑब्जेक्ट बियॉन्ड सी रखा था तो इमेज सी एंड एफ के बीच में मिली थी, लेकिन अब मैंने ऑब्जेक्ट को बिटवीन सी एंड एफ रख दिया तो इमेज कहाँ मिलेगी एरी?
Beyond.
Beyond C. Size देखो, जब मेरा ऑब्जेक्ट बड़ा था तो इधर इमेज छोटी मिली है, तो अब इधर इमेज कैसी मिलेगी? अब इधर इमेज इनलार्ज मिलेगी। क्यों? क्योंकि वो बियॉन्ड सी पे बनी है। क्या ये वाला रे डायग्राम समझ में आ गया?
Yes sir.
Done.
Yes.
और बाकी रियल एंड इन्वर्टेड तो है ही। अब देखो फिफ्थ वाला, फिफ्थ वाला क्या है कि भैया आपने ऑब्जेक्ट को फोकस पे रख दिया, तो देखो ये फर्स्ट वाले का उल्टा बनेगा। अगर आपने ऑब्जेक्ट को फोकस पे रखा था तो इमेज ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे रखा था तो इमेज फोकस पे मिली थी, तो अगर अब मैं ऑब्जेक्ट को फोकस पे रख दूं तो इमेज कहाँ मिलनी चाहिए मेरे को?
Infinity.
Infinity पे। बिल्कुल सही। इनलार्ज मिलेगी, रियल एंड इन्वर्टेड मिलेगी। और एक लास्ट वाला डायग्राम भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, वो क्या है कि आपने ऑब्जेक्ट को फोकस एंड पोल के बीच में रखा, तो अगर आपने ऑब्जेक्ट को फोकस और पोल के बीच में रखा तो इस केस में क्या होगा, हमारा अगर ये ऑब्जेक्ट है, ये फोकस पॉइंट, तो भैया हमें इमेज वर्चुअल एंड इरेक्ट मिलेगी और बहुत बड़ी मिलेगी। बस ये थोड़ा सा केस अलग है, यहाँ लिख देता हूं, highly enlarge, virtual and erect and behind the mirror. अरे अब देख लो, अब तो कोई दिक्कत नहीं है,
No sir.
Done. और ये चीज याद रखना यार, मोस्टली एग्जाम में अरे जो भी मोस्टली क्वेश्चन आता है ना वो कॉन्केव मिरर का ही आता है, तो अगर आपको कॉन्केव मिरर के भी याद हो गए ना तो फिर काफी अच्छी चीज है। कॉन्वेक्स का भले याद ना हो तब भी चल जाएगा, कॉन्केव ही ज्यादा आता है हमारे एग्जाम में।
तो अब अगर ये क्लियर हो गया है तो कॉन्वेक्स का भी रे डायग्राम बताना है यार, या क्वेश्चन करें?
तो क्वेश्चंस
चलो डन, अब क्वेश्चन करते हैं। आ, एक मिनट, आंसर दिया था आ, कोमल, नहीं आंसर मैच नहीं कर रहा है। बाकी एक बार रुको मैं फिर से चेक कर लेता हूँ। बाकी मेरे ख्याल से answer match four R by three and एक मिनट रुको यार, लेट मी वेरीफाई। मेरे को ऐसा लग रहा है फिर तुम्हारा गलत आया काव्य। हम्म, हम्म, तुम्हारा सही है कोमल, तुम्हारा सही है। एरी तुम अपना आंसर फिर से वेरीफाई करना, ए का सही आ रहा है, बी का सही नहीं आ रहा, चेक कर लेना अपना आंसर। मानसी आपका भी सही है, वेरी गुड। चलो आ जाओ क्वेश्चन पे। भैया ये क्वेश्चन है ना, आया हुआ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट मार्क करना और अच्छे से चेक करना कि यार ये क्वेश्चन समझ में आया या नहीं आया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से है ये एक। भैया हमें गिवन है एक गन, फिर से देखो मुद्दा वही है, घूम फिर के हमारे पास work energy power laws of motion का रिलेशन आ जाएगा। हमारे पास एक गन है और हमने इस गन से बुलेट फायर करी है। भैया इस बुलेट का मास स्मॉल एम, गन का मास कैपिटल एम, और गन के बिल्कुल टॉप पे मैंने एक फिट कर दिया है कॉन्केव मिरर। मैंने गन को फायर किया कितनी वेलोसिटी से? मैंने गन को फायर किया with the velocity of v। तो क्वेश्चन लिखो, आपको क्या कैलकुलेट करना है भैया, क्वेश्चन लिखें। क्वेश्चन है find the speed of separation, find the speed of separation between the bullet and the image just after the collision. यहां लिख रहा हूं, find the speed of separation of bullet and image just after firing, just after the gun was fired. पहले अब चेक करो क्वेश्चन क्लियर हुआ। चलो स्टेप्स बताता हूं क्या करना है, हिंट दे रहा हूं, बाकी चीजें आप ही कैलकुलेट करोगे। हिंट बस इतना सा ही है कि कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगा के सबसे पहले तो ये पता लगाओ कि गन कितनी वेलोसिटी से रिकॉल करेगी। चलो first of all step one यही है, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगाओ और मेरे को बताओ गन कितनी वेलोसिटी से रिकॉइल करेगी। सपोज इस वेलोसिटी को मैं ले लेता हूं कुछ भी we dash, तो आप सबसे पहले यही बताओ कि we dash की वैल्यू क्या आ रही है। चलो लगो काम पे।
बिल्कुल सही। भाई सब लोग आंसर दे रहे हैं, बस एक कौशिक और अक्षिका तुम दो ही नहीं आंसर्स दे रहे हो भाई। मानसी, कोमल, अहरी सबका आंसर्स आ रहे हैं। चलो भाई तो साथ साथ सॉल्व करते हैं, ऐसे तो टाइम टेकिंग प्रोसेस हो जाएगा। भाई conservation of momentum, conservation of momentum मैंने लगाया तो मुझे पता है इनिशियल मोमेंटम जीरो होता है in case of firing a gun या कोलिजन के केस में। इनिशियल मोमेंटम जीरो, क्योंकि गन भी रेस्ट पे होगी, बुलेट भी रेस्ट पे होगी, इक्वल्स टू फाइनल मोमेंटम। तो यार हमारी बुलेट का मास एम और इसका वेलोसिटी वी प्लस गन का मास कैपिटल एम और इसकी वेलोसिटी हमने अज्यूम कर ली थी वी डैश। मेरे को वी डैश की वैल्यू निकालनी है, तो भैया वी डैश की वैल्यू आ गई होगी माइनस कितना, M V by capital M. पहले सब लोग अब यहाँ तक चेक करो, यहाँ तक कोई डाउट है? भैया किसी ने कुछ बोला नहीं, चलो डन।
No sir.
अगर आपको यहाँ तक कोई डाउट नहीं है, आगे बढ़ते हैं। यार एक बात बताओ, आपको ये recoil velocity of the gun मिल गई है, मतलब आपका मिरर मूव कर रहा है, तो सबसे पहले क्या आप ये चीज कैलकुलेट कर सकते हो, velocity of bullet with respect to the mirror, मतलब मिरर के रिस्पेक्ट में बुलेट की वेलोसिटी कितनी होगी, ये ट्राई करो, ये कैसे कैलकुलेट करोगे आप? तो यार इसको मैं सीधे सीधे लिख सकता हूँ वेलोसिटी ऑफ बुलेट माइनस, आपको पता ही है velocity of bullet minus velocity of mirror, क्योंकि मेरे को मिरर बुलेट की वेलोसिटी पता होनी चाहिए मिरर के रिस्पेक्ट में, तभी तो मेरे को पता चलेगा कि उसकी इमेज कितनी वेलोसिटी से मूव कर रही है। तो वेलोसिटी ऑफ बुलेट कितनी है, v minus velocity of mirror कितनी है, मिरर का मतलब वेलोसिटी ऑफ गन, एक ही बात है क्योंकि मिरर उसी पे फिटेड है। तो भैया ये है minus of M V by capital M. तो हमारे पास इसमें चाहे वी कॉमन ले लो या एज इट इज लिख दो, v plus M V divided by capital M. ये मेरा स्टेप वन था, ये स्टेप टू है। यहाँ तक चेक करके बताओ स्टेप टू तक कोई डाउट है तो पूछ लो।
No sir.
डन।
नो।
अब, अब मेरे को खुद आप फॉर्मूला बताओ। याद है हमने कॉन्केव स्फेरिकल मिरर के केस में वेलोसिटी ऑफ इमेज का फॉर्मूला किया था, मेरे को याद दिलाओ what is the formula for velocity of image in case of spherical mirrors.
रिवाइज नहीं है मतलब। भैया हमने फॉर्मूला किया था V I M is equals to minus of V square by U square into V O M. क्या फॉर्मूला याद आया आपको? भैया चेक कर लेना, याद ना हो तो प्लीज बोल देना। हमने ये किया था V I M is equals to minus of V square by U square into V O M, और काफी बच्चों ने V square by U square को मैग्निफिकेशन करके सॉल्व किया था। तो बस इधर भी वही करना है कि यार मेरे को वी आई एम कैलकुलेट करना है, मेरे को V square by U square की वैल्यू पता है। कैसे पता है यार? क्वेश्चन ने बोला है just after the firing, just after firing अगर देखो कि भैया हमारी बुलेट और जो हमारा गन है वो बिल्कुल सेम डिस्टेंस पे होंगे, मतलब एक तरीके से बुलेट जो है वो बिल्कुल पोल पे है। तो अगर बुलेट बिल्कुल पोल पे है तो याद रखना जस्ट आफ्टर फायरिंग we और यू की वैल्यू सेम होगी, तो इसको हम वन ले सकते हैं। चेक करो ये वाली बात समझ में आई है या नहीं आई है? कभी एक बार चेक करो भाई, बाकी लोग भी चेक करो कि ये वाला कॉन्सेप्ट रिपीट तो नहीं करना कि जस्ट आफ्टर फायरिंग हमने इसको वन क्यों लिया। भाई रिपीट कर देता हूँ, जस्ट आफ्टर फायरिंग हमारा जो ये मिरर है और जो बुलेट है वो बिल्कुल पोल पे होगी, बिल्कुल पोल पे। तो अगर कोई भी ऑब्जेक्ट पोल पे होता है तो इमेज भी पोल पे ही मिलती है, तो इसलिए ये we by you की वैल्यू वन। तो हमें पता चल गया कि भैया हमारे पास वी आई एम और वी ओ एम ये दोनों कैसे आ रही हैं, ये एग्जैक्टली वैल्यू सेम आ रही है। अब इसको थोड़ा सा प्लेन मिरर की तरह समझने की कोशिश करो, क्योंकि मैंने आपको ये कॉन्सेप्ट प्लेन मिरर में भी पढ़ाया हुआ है। यार एक बात बताओ, ऑब्जेक्ट इधर मूव कर रहा है टू मीटर पर सेकंड की स्पीड से, तो बताओ इमेज कितनी वेलोसिटी से मूव करेगी?
Two metre.
Two metre पर सेकंड से। तो ये तो आपने वेलोसिटी ऑफ इमेज निकाल ली, वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट निकाल लिया, दोनों की वैल्यू सेम है, आपको पता चल गया। लेकिन अगर अब मैं इन दोनों के बीच में रिलेटिव वेलोसिटी पूछूं, इन दोनों के बीच में, तो बताओ उसका आंसर आप कितना बताओगे?
ज़ीरो।
नहीं, V O minus V I, V O की वैल्यू प्लस टू क्योंकि ये राइट साइड जा रहा है, वी आई की वैल्यू कितनी आएगी? माइनस टू क्योंकि ये लेफ्ट साइड जा रहा है। तो इस केस में आंसर डबल हो जाता है। क्या ये चीज समझ में आई? आंसर डबल हो जाता है जब भी वेलोसिटी ऑफ इमेज और वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट इक्वल होंगे। इस चीज को इंपॉर्टेंट ध्यान दे लेना, जब भी velocity of object and image same होंगे तो भैया इन दोनों के बीच में अगर मैं रिलेटिव वेलोसिटी पूछूं, और क्वेश्चन ने हमसे वही पूछा है, separation between the image and the bullet, bullet object थी एंड द इमेज, तो मतलब आपको उसका डबल कर देना है। तो आप लिखोगे two times of V I M.
V I am या two times of V O M. तो यार आपने ऑलरेडी ये वेलोसिटी निकाल तो रखी है, velocity of object with respect to the mirror कितनी है, velocity of object with respect to the mirror, इसी का ट्वाइस कर दो तो बस आपका आंसर खत्म। Two into V plus M V by capital M, final answer. भाई एडवांस का क्वेश्चन था, थोड़ा सा लगेगा तो है डिफिकल्ट सा, चेक कर लो एक बार, कोई डाउट तो नहीं है इस क्वेश्चन में?
No sir.
चलो डन, तो कंप्लीट कर लो इसे।
No.
सर जब हम माइनस टू लिखेंगे तो हम फॉर्मूला में भी माइनस टू लिखेंगे, चाहे डायरेक्शन ही बता रहा हूँ।
हाँ फॉर्मूले में, क्योंकि रिलेटिव वेलोसिटी का जो ये मैंने फॉर्मूला लिखा है, आप शायद से इसमें कंफ्यूज हो। सपोज मैं वी ए बी लिख रहा हूं, तो वी ए बी का मतलब क्या था कि आपको वी ए और वी बी इन दोनों की वैल्यू डायरेक्शन के साथ रखनी है, तभी तो ऊपर वेक्टर साइन बनता है। वैल्यू के साथ डायरेक्शन देखनी ही देखनी है। तो वी ए अगर राइट साइड जा रहा है तो प्लस टू माइनस, ये लेफ्ट साइड जा रहा है तो माइनस टू। अगर सपोज दोनों ही सेम डायरेक्शन में जा रहे होते, भैया ये तो बचपन में ही पढ़ा है ना नाइन्थ क्लास में, कि अगर दो ऑब्जेक्ट सेम डायरेक्शन में सेम वेलोसिटी के साथ ट्रैवल करें तो ये दोनों को एक दूसरे पर रेस्ट पे दिखाई देगा। तो वो इसलिए दिखाई देता है क्योंकि जब मैं V A minus V B करूंगा तो दोनों की value plus two plus two में आएगी, तो आंसर जीरो आएगा, लेकिन इस केस में नहीं आएगा। क्या आपका डाउट क्लियर हो गया है?
Yes sir.
चलो ठीक है। बिल्कुल काव्य, ये चीज कॉन्वेक्स मिरर के लिए भी वैलिड है, लेंस के लिए भी वैलिड है, हर चीज के लिए वैलिड है। जैसे अगर लेंस के केस में भी आप ऑब्जेक्ट को बिल्कुल ऑप्टिकल सेंटर पे रख रहे हो तो हम कहेंगे इमेज भी बिल्कुल ऑप्टिकल सेंटर पे ही बन रही है। कॉन्वेक्स मिरर के लिए भी यही कि अगर आपने ऑब्जेक्ट को पोल पे ही रख दिया तो इमेज भी भैया पोल पे ही बन जाएगी, क्योंकि हम जो भी डिस्टेंसेस लेते हैं वो पोल से लेते हैं। स्पीड का भी समझ नहीं आया, क्या चीज पूछ रहे हो स्पीड से रिलेटेड? अच्छा, आप कह रहे हो कि अगर object close to pole V O V I lens और कॉन्वेक्स मिरर पे वैलिड है। अच्छा ठीक है, आ, ये चीज नहीं कह सकते कि ये सेम चीज सब में आएगा या नहीं आएगा। ये क्यों हुआ है? ये हमने फॉर्मूला सिर्फ स्फेरिकल मिरर के केस में लगाया है, स्फेरिकल मिरर लेंस के केस में ये वाला फॉर्मूला नहीं चलता। क्या ये वाली बात क्लियर हो गई है आपको काव्य?
डन। फॉर्मूले में रख के ही चेक करेंगे, वो तो मैंने फॉर्मूले में सारी वैल्यूज रखी तो फॉर्मूले से मेरे को ये कंक्लूजन मिला, वो तो मैं फॉर्मूले में रखूँगा और चेक करूँगा कि मेरा क्या-क्या कंक्लूजन आ रहा है, सब कुछ उस पे बेस्ड है। चलो आ जाओ। तो यार ये भी सबको अगर समझ में आ गया है तो नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ टी आई आर का, तो चेक करना, थोड़ा सा मैथमेटिक्स ज्योमेट्री लग रही है और कुछ नहीं हो रहा। और ये क्वेश्चन भी चेक कर लेते हैं, कब का क्वेश्चन है भैया, ये वाला क्वेश्चन है हमारा 2010 का। चलो भाई चेक करें, कुछ इस टाइप का डायग्राम गिवन है कि हमें इस टाइप का एक क्वाड्रिलेटरल गिवन है, quadrilateral A B C D, और ये सारे एंगल्स हमें गिवन है कि यहाँ पे एंगल बन रहा है एग्जैक्टली 90 डिग्री, यहाँ पे एंगल बन रहा है 60 डिग्री, यहाँ पे एंगल हमें गिवन है 135 डिग्री और यहाँ पे एंगल हमें गिवन है 75 डिग्री। एक मोनोक्रोमेटिक लाइट ली है, कोई सी भी एक कलर की लाइट ले लो, हमने एक मोनोक्रोमेटिक लाइट ली है और इसका एंगल ऑफ इंसिडेंस हमें गिवन है 60 डिग्री। भैया रिपीट, यहाँ पे एंगल ऑफ इंसिडेंस गिवन है आपको 60 डिग्री। ये जो ग्लास का कोई भी प्रिज्म है, मतलब जो भी क्वाड्रिलेटरल है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें गिवन है रूट थ्री। चेक करो पहले यहाँ तक क्वेश्चन क्लियर है कि एक भैया क्वाड्रिलेटरल ट्रेपेजियम कुछ भी गिवन है A B C D, angle 90, 60, 135, 75। एक मोनोक्रोमेटिक मतलब कोई एक लाइट रे है वो फॉल कर रही है at an angle of 60 degree, angle of incidence 60 degree. Refractive index इस मटेरियल का हमें गिवन है रूट थ्री। चेक करो और आपको बताना है कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। फर्स्ट ऑप्शन कि भैया ये लाइट रे फेस सीडी से, फेस सीडी से टी आई आर कर जाएगी, मतलब ये फेस सीडी से बाहर नहीं निकलेगी बल्कि ये फेस सीडी से टकरा के वापस अंदर ही रिफ्लेक्ट कर जाएगी, टी आई आर कर जाएगी। सेकंड ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन कह रहा है कि भैया ये ray comes out, comes out of face side AD, कि भैया ये लाइट रे एडी सरफेस से बाहर निकल जाएगी, मतलब ये एडी सरफेस से टी आई आर नहीं करेगी। Third option, angle between, angle between angle I and final emergent ray is equals to 90 degree. और last option, angle between angle I and angle E is equals to 120 degree. Check करो पहले क्वेश्चन क्लियर है या नहीं, फिर आगे बढ़ेंगे।
सर फर्स्ट ऑप्शन क्या है?
फर्स्ट ऑप्शन ये है कि फेस सीडी से हमारा टीआईआर हो रहा है। टीआईआर होने का मतलब क्या है कि भैया सपोज ये लाइट रे बेंड करेगी तो इधर से रिफ्लेक्ट कर जाएगी, मतलब ये कॉन्सेप्ट कह रहा है वो। सेकंड ऑप्शन कि फेस एडी से टीआईआर नहीं करेगी वो, फेस एडी पे क्या कर जाएगी, वो बाहर निकल जाएगी। क्या ऐसा हो रहा है या नहीं हो रहा चेक करना है। थर्ड ऑप्शन कि एंगल आई, ये जो एंगल आई मैंने आपको दे रखा है और जो फाइनल इमर्जेंट रे निकलेगी उन दोनों के बीच में एंगल 90 डिग्री का होगा, या फिर लास्ट ऑप्शन की उन दोनों के बीच में एंगल 120 डिग्री का होगा। और आपको पहले ही बता देता हूं ये मल्टीपल करेक्ट क्वेश्चंस हैं, मल्टीपल करेक्ट आंसर्स वाले, कि मोर देन वन करेक्ट हो सकता है, मोर देन वन करेक्ट हो सकता है। क्या कहते हो, सॉल्व करना शुरू करें? सबसे पहला काम मैं आपको काम दे देता हूँ, टास्क देता हूँ, क्या करना है भैया। अगर मेरे को एंगल ऑफ इंसिडेंस पता है और मेरे को रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता है, आप लोग स्नेल्स लॉ लगाओ और सबसे पहले तो मेरे को ये बताओ कि भैया मुझे ये तो पता ही है कि ये बाहर वाला मीडियम एयर है तो रेयरर है, अंदर वाला मीडियम डेंसर है। तो आप बस मेरे को ये पता करके बताओ कि ये जो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन आएगा टुवर्ड्स the normal, ये बेंड करेगी, तो ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कितना आ रहा है, स्नेल्स लॉ लगा के ये कैलकुलेट करके बताओ। चलो सबसे पहला task, use Snell's law and find the value of R. Question में बस थोड़ी सी बेसिक मैथमेटिक्स लगेगी और कुछ नहीं।
Sir thirty degree.
Very good, bye bye से बिल्कुल सही। यार ये वाला एंगल अगर आपने कैलकुलेट किया भाई स्नेल्स लॉ से, I hope मेरे को शो नहीं करनी है कैलकुलेशन, बाकी अगर कोई बोलेगा तो मैं शो कर दूंगा। भैया ये एंगल आ गया थर्टी डिग्री। अगर अब ये एंगल थर्टी डिग्री आ गया है, वेरी गुड अक्षिका, आपने फाइनली आंसर दिया। तो ये एंगल टोटल कितना हो गया, ये टोटल एंगल जो मैं ब्लू कलर से मार्क कर रहा हूं, भैया क्या मैं इस एंगल को वन ट्वेंटी लिख सकता हूं? मेरे ख्याल से नहीं समझ में आया, रिपीट। यार अगर आप देखो मेरा बी सी ई और इस पॉइंट को कुछ भी ले लो, सपोज एफ, ये मेरे एक क्वाड्रिलेटरल बन रहे हैं। फिर से मैंने आपको क्या डायग्राम बना के मिल रहा है, आपको डायग्राम कुछ इस तरीके का मिल रहा है कि यार ये था, फिर ये सरफेस, फिर कुछ इस टाइप का सरफेस और कुछ ये।
यहाँ पे ये मैंने नॉर्मल ड्रॉ किया था, ये आपका नॉर्मल था। तो अगर ये आपका नॉर्मल था तो आपको पता ये एंगल 90 डिग्री होगा, और आपने ये एंगल कैलकुलेट किया, ये एंगल 30 डिग्री है, तो इसलिए मैंने इस पूरे एंगल को कितना लिख दिया, इस पूरे एंगल को मैंने 120 डिग्री लिख दिया। ये एंगल क्वेश्चन में आपको गिवन है 65, ये एंगल आपको क्वेश्चन में गिवन है 135। तो प्लीज क्या आप मेरे को ये वाला एंगल कैलकुलेट करके बता सकते हो कि ये एंगल कितने का होगा? भाई पूरे क्वाड्रिलेटरल में सारे एंगल्स का सम कितना होता है?
Three sixty.
तो जरा कैलकुलेट करके बताओ कि ये वाला एंगल कितना आ रहा है। भाई 120 प्लस 60, 180 तो इधर ही हो गया, तो इधर भी 180 होना चाहिए तभी थ्री वन, थ्री सिक्सटी बनेगा। तो 135 में से कितना वैल्यू भैया 45 डिग्री। प्लीज सब लोग चेक करो, ये वाली बात भी क्लियर है। तो जो ये मैंने नॉर्मल ड्रॉ कर दी, देखते जाओ भैया एक एक करके कॉन्सेप्ट। ये वाला एंगल 45, तो मेरे को बताओ इस केस में एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना लिखूं मैं, एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना आएगा? एंगल ऑफ इंसिडेंस भी तो 45 आएगा, क्योंकि नॉर्मल हमारा कितना एंगल बनाता है भैया, नॉर्मल 90 डिग्री का एंगल बनाता है। तो अगर ये एंगल 45 तो ये वाला एंगल भी कितना आएगा, 45 आएगा। यहाँ तक चेक करके प्लीज बताओ, कोई डाउट तो नहीं है?
नो सर
चलो डन। अब बस एक छोटा सा काम और करना है और हमारा क्वेश्चन यहीं खत्म हो जाएगा। यार हमें टी आई आर के लिए पता है कि कंडीशन क्या होती है, sine I C is equals to one by mu. तो मेरे को रिफ्रैक्टिव इंडेक्स गिवन है, तो मैं इस प्रिज्म के लिए क्रिटिकल एंगल फाइंड कर सकता हूं। मतलब जो ये क्वाड्रिलेटरल प्रिज्म मेरे को गिवन है, मैं इसके लिए क्रिटिकल एंगल फाइंड कर सकता हूं। तो भैया sine I C is equals to one by root three. तो मतलब आप सीधे सीधे ये देख लो मेरे पास क्रिटिकल एंगल कितना आ रहा है, sine inverse of one by root three. Value find करने की जरूरत नहीं है, आप बस इतना चेक करते जाओ, कोई डाउट तो नहीं है। तो यार साइन आईसी की value one by root three आ रही है। अब आप एक चीज सोच के बताओ कि अगर मेरी value one by root two हो, सोच के बताओ, अगर value one by root two हो तो मतलब जो एंगल आएगा वो इस आईसी से ज्यादा आएगा या कम आएगा, सोच के बताओ
ज़्यादा।
भाई। वेरी गुड। मैं आपको कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ मैंने ऐसे कैसे बोला। यार आपको पता होना चाहिए साइन के लिए जैसे जैसे हम एंगल बढ़ाते हैं उसकी वैल्यू बढ़ती जाती है, जीरो से लेके वन तक। I repeat, जैसे जैसे हम एंगल बढ़ाते हैं साइन की वैल्यू भी बढ़ जाती है। तो अगर वन बाय रूट थ्री और वन बाय रूट टू पूछूं तो कौन सी वैल्यू बड़ी है, वन बाय रूट थ्री या वन बाय रूट टू?
One by root
Very good, one by root two value बड़ी है, तो अगर one by root two value बड़ी है तो डेफिनेटली जो इसके लिए एंगल होगा वो बड़ा होगा, वो बड़ा होगा। तो याद रखना थीटा टू बड़ा होगा थीटा वन से। अब यहीं पे कॉन्सेप्ट समझने लग जाओ यार, हमारे लिए क्रिटिकल एंगल इतना आया है, लेकिन मेरी जो लाइट रे है वो फॉल डाउन 45 डिग्री पे कर रही है, और साइन 45 कितना होता है? साइन 45 तो वन बाई रूट टू होता है, मतलब 45 डिग्री वैल्यू बड़ी है इस आईसी से, 45 degree is greater than angle IC, तो मतलब मेरा एंगल आई आईसी से बड़ा है, तो ये टीआईआर करेगा या नॉर्मल रिफ्रैक्शन करेगा?
T I R.
Very good, TIR करेगा।
ठीक।
तो भैया हमें पता चल गया कि ये लाइट रे फेस एडी से बाहर नहीं निकल रही, ये टीआईआर कर रही है। तो मतलब मेरा फर्स्ट ऑप्शन तो करेक्ट है ही है। प्लीज सब लोग एक बार अपना फिर से वेरीफाई कर लो, और कहीं पे भी कुछ डाउट लग रहा हो तो पूछ लो अभी।
सर
समझ में आ गया? डन। अब आपको क्या चेक करना है, फिर से वही कि नॉर्मल ड्रॉ कर दो और ये चेक करो कि ये वाला एंगल कितना होगा, ये वाला एंगल। तो यार एक बार अगर ये 45 है, इन दोनों नॉर्मल को ज्वाइन करके 90 90 मत बना देना, गलत हो जाएगा, ऐसा नहीं है। ये दोनों नॉर्मल बिल्कुल परपेंडिकुलर नहीं है। परपेंडिकुलर तब होते जब ये वाली साइड बिल्कुल फ्लैट होती, मतलब स्ट्रेट होती, वर्टिकल, ऐसा नहीं है। ये वाला एंगल 45 होगा, ये एंगल 75 है, तो मेरे को बताओ ये वाला एंगल कितना आया आपके पास? 75 प्लस 45, 120, तो ये एंगल आएगा 60 डिग्री। तो ये वाला एंगल कितना मिल गया आपको? 30 डिग्री। तो यार अब 30 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है? 30 डिग्री की वैल्यू हाफ होती है। तो भैया हाफ होती है तो वन बाय रूट थ्री हमारा कैसा है? बड़ा है। तो 30 डिग्री मतलब ये क्रिटिकल एंगल से छोटा हो गया, तो अब नॉर्मल रिफ्रैक्शन होगा। तो यस, हमारी लाइट रे क्या कर जाएगी? हमारी लाइट रे अब फेस एडी से क्या कर जाएगी? बाहर निकल जाएगी, and it will bend away from the normal. तो मतलब हमारा ऑप्शन बी भी करेक्ट है। प्लीज यहाँ तक चेक कर लो, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है? डाउट नहीं है तो बता देना, फिर कंटिन्यू करूँगा। मेरे को ऐसा लगा सेकंड वाला नहीं समझ में आया, एडी वाला।
सर।
रिपीट करना मानसी। मानसी हमारा एंगल ऑफ इंसिडेंस हमने कैलकुलेट किया सेकंड सरफेस के लिए। कैसे कैलकुलेट किया? मेरे को ये वाला एंगल पता चल गया था 45, क्योंकि ये 45 तो ये 45 तो ये भी 45। ये वाला एंगल पता है 75, तो रिमेनिंग एंगल हमारे पास बचा थ-, अ, 60। नॉर्मल बनाता है 90 डिग्री का एंगल, तो ये एंगल ऑफ इंसिडेंस आ गया 30। अब मुझे चेक करना है कि angle of incidence critical angle से छोटा है या बड़ा है।
तो भैया साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू कितनी होती है? हाफ़ होती है। तो हाफ़ के लिए थीटा थ्री मान लो सपोज़, तो वन बाय रूट थ्री हमारा हाफ़ से बड़ा है, तो हाफ़ छोटी वैल्यू आ रही है, तो मतलब थीटा थ्री वो भी छोटा होगा, छोटा होगा क्रिटिकल एंगल से। मानसी क्या ये चीज समझ में आई आपको?
Yes sir.
तो अगर थर्टी डिग्री क्रिटिकल एंगल से छोटा है तो मतलब हमारा angle of incidence critical angle से छोटा होता है, तो नॉर्मल रिफ्रैक्शन होता है, टीआईआर नहीं होता। तो ये मेरा नॉर्मल रिफ्रैक्शन हुआ। लाइट रे डेंसर से एयर में ट्रेवल कर रही है, तो it will bend away from the normal, away from the normal. तो हमारा ऑप्शन बी भी करेक्ट है। बस अब क्या करना यार, लास्ट आप स्नेल्स लॉ फिर से यूज करना, ये वाला एंगल 60 डिग्री आएगा। तो आप एक चीज देखो, मेरी इंसिडेंट रे कितने एंगल पे फॉल डाउन कर रही थी, मेरी इंसिडेंट रे फॉल डाउन कर रही थी at an angle of 60 degree, लेकिन मेरे पास इमर्जेंट रे कितने एंगल पे निकली है, मेरे पास ये इमर्जेंट रे 60 डिग्री पे निकली है। तो मेरे को बताओ इन दोनों के बीच में कितना एंगल होगा। तो अगर आप कैलकुलेट करो इन दोनों के बीच में 90 डिग्री का एंगल आएगा, तो आपका ऑप्शन सी करेक्ट होगा और ऑप्शन डी गलत होगा। क्या मुझे कुछ रिपीट करना है? भाई किसी ने कुछ नहीं बोला, क्या मुझे कुछ रिपीट करना है?
No sir.
No.
चलो डन। तो यार मैं फिर से आपको बोल रहा हूँ, एक बार ऑप्टिक्स रिवाइज कर लेना, ऑप्टिक्स में भारी भारी क्वेश्चंस आते हैं, आपको अच्छे से रिवाइज होना चाहिए। चलो डन। तो आज के लिए इतना ही है, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, नेक्स्ट क्लास में और क्वेश्चंस करते हैं।
सर नेक्स्ट क्लास में कौन सा टॉपिक शुरू करें?
नेक्स्ट क्लास में यार एक बार देखते हैं, सिंस हमारा रेगुलर क्लास में थर्मोडायनामिक्स थर्मल प्रॉपर्टीज नहीं हुआ, नहीं तो मैं वो वाला करा देता, या बाकी आप बता दो आपको कौन सा टॉपिक करना है। लेकिन मतलब कोशिश यही करना कि जो टॉपिक मैंने आपको पढ़ाए हैं उन्हीं टॉपिक को मैं डिस्कस करूँ। अच्छा रैंकर्स बैच में तो पूरा मेरा ही है, तो ठीक है, कोई सा भी टॉपिक जो आप बोलोगे वो डिस्कस कर लेंगे।